ओम नमस्षिवाई बंधों संसकार की बाते चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज शावन सोमवार के दिन मैं आपको शावन सोमवार के वर्त की कथास लाने जा रही हूँ बंधों शावन मास में जितने भी सोमवार आएं उन सोमवारों को सभी मुश्यों को वर्त अवश्य करना चाहिए खास कर जो मुश्य भी भगवान शिव शंकर भोलेना से चाहते हैं कि वे उनकी मनुकामना पूरी करें तो वे भगवान शिव को प्रसंद करने के लिए शावन मास में सोमवार के वर्त आवश्य करें क्योंकि शावन सोमवार के वर्त करने वाले मुश्य की भगवान शिव हर मनुकामना शिग्र पूरी करते हैं लोग बहुत उत्सुता से शावन मास का इंतजार करते हैं क्योंकि उन्हें पता होता है कि भगवान शिव ही एक ऐसे देव हैं जो शिग्र अपने भगतों से प्रसन हो जाते हैं बंधों सावन मास में रख करने वाले पर भगवान शिव बहुत जल्दी प्रसन होते हैं बंधों कोशिश पूरी करें कि शावन सोवार के रख करने वाले मुश्ये बिना नमक के ही भोजन करें और यदि हो सके तो फला हार ही करें बंधों यदि किसी से फलाहार के उपर रहकर व्रत नहीं किया जाता तब वे बिना नमक का भोजन ग्रहन करें और यदि बिना नमक के भी नहीं रहा जाता तो वे नमक खाकर एक समय भोजन करके व्रत कर सकते हैं बंधों जैसे भी आपका श्रीर आपको इजाजते उसी प्रकार व्रग करें बंधों व्रग करने वाले मुश्य को भगवान शिव की पूजा अरादना आवश्य करनी है शिवाले में जाकर भगवान शिव को कच्चा दूद चढ़ाएं गंगा जल चढ़ाएं और साथ ही फूल बेल पत्र धतूरा आपके फूल फल और दक्षिना साथ ही अखंडे चावल भगवान को अरपित करें और भगवान को पंचामरत भी आवश्य चढ़ाएं पूजा करने के बाद भगवान शिव की कथा सुने या कहें और फिर आति करें बंधों आति कपूर के साथ करेंगे तो आपको अधिक फल की प्राक्ति होगी बोलो शिवशंकर भोले नात कीजै प्राचीन काल में एक धनी व्यक्ति था जिसके पास सभी प्रकार की धन दोलत और शोहरत थी प्रन्तु दूरभाग्यवश उसके कोई संतान ना थी इस बाग का दुख उसे हमेशा स्ताता था लेकिन वह और उसकी पत्नी दोनों सच्चे शिवभगत थे दोनों ही शिव की अरादना में सुमवार को ब्रत रखने लगे उनकी सच्चे भगती को देकर मा पार्वती ने शिव भगवान से उन दोनों दमपती की सुनी गोद को भरने का अग्रह किया परिनाम सुरूप शिव के आशिरवा से उनके घर में पुत्र ने जनम लिया लेकिन बालक के जनम के साथ ही एक आकाशवानी हुई यह बालक अल्प आयू होगा और बारे साल की आयू में इस बालक के मृत्यू हो जाएगी इस भविश शिवानी के साथ उस व्यक्ति को पुत्र प्राप्ति की अधिक खुशी ना हुई उसने अपने बालक का नाम अमर रखा जैसे जैसे अमर थोड़ा बड़ा हुआ उस धनी व्यक्ति ने उसको शिक्षा के लिए काशी भेजना उचित समझा उसने अपने साले को अमर के साथ काशी भेजने का निश्य किया अमर अपने मामा जी के साथ काशी की ओर चल दिये रास्ते में उन्होंने जहां जहां विश्राम किया वहाँ वहाँ उन्होंने ब्राहमनों को दान दक्षना दी चलते चलते वे एक नगर में पहुँच गए जहां पर एक राजकुमारी के विवाहा का समारो हो रहा था उस राज कुमारी का दुला एक आख से काना था यह बात दूले के परिवार वालों ने राज परिवार से छिपा कर रखी थी उन्हें इस बात का डर था यह बात अगर राजा को पता चल गई तो यह शादी नहीं होगी इसलिए दूले के घर वालों ने अमर से जूट मूट का दूला बनने का अगरह किया और वहें उनकी अगरह को मना ना कर सका इस प्रकार उस राज कुमारी के साथ अमर की शादी हो गई लेकिन वहें उस राज कुमारी को धोखे में नहीं रखना चाहता था इसलिए उसने राज कुमारी की चुन्ड़ी में इस घटना करम की पूरी सच्चाई लिख दी राज कुमारी ने जब अमर के उस संदेश को पढ़ा तब उसने अमर को ही अपना पती माना और काशी से वापस लोटने तक उसका इंतजार करने को कहा अमर और उसके मामा वहां से काशी की योच चल दिये समय का पया आगे बढ़ता रहा उधर अमर हमेशा धार में कारियों में लगा रहता था जब अमर ठीक बारें वर्ष का हुआ तब वह शिव मंदिर में भोले बाबा को बेल पत्ते चड़ा रहा था उसी समय महा यमराज उसके प्रान लेने के लिए आए लेकिन इससे पहले भगवान शिव ने अमर की भक्ति से प्रसन होकर उसे दिर्ग आयू होने का वर्दान प्रदान किया परिनाम सुरूप यमराज को खाली हाथ लोटना बड़ा बाद में अमर काशी से शिक्षा प्राप करके अपनी पत्नी के घर पहुँचा तब राज कुमारी ने अपने पिता से कहा हें पिता जी यही मेरे पती हैं जिन के साथ उस रात मेरी शादी हुई थी उसके पिता ने राज कुमारी को अमर के साथ विदा किया और अमर उसके मामा जी और राजकुमारी तीनों अपने घर वापिस लोटाए जब अमर के माता पिता ने उसे जिविक देखा तो उनकी प्रसंता का कोई ठीकाना ना रहा सो बंधों ये है शावन के सोवार ब्रतों की महिमा जैसे की अमर की आयू सिरफ बारे साल थी और उसके माबाब के द्वारा शावन सोवार के ब्रत किये जाने पर भगवान शिव ने अमर को दिर्ग आयू होने का बदान दिया बोलो शिव शंकर भोली नात कीजै ओम नमस्षिवाई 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 ।ॉ ।ॉ ।ॉ । Om Namah Shivaya ओम नमाशिवाय, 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 ओम नमाशिवा अम्नमार्षिवाय, COMMू तैसा करें तो ठाहिए च Ecstasy-adam, य। नम्नमार्षिवाय, ओम नमाश्षीवाई बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें आज शेर भी जरूर करें धन्यवाद उसे लुए में पुन करें झाल झाल